हेलो फ्रेंड्स, आज की डेट है twenty fifth of April two thousand twenty four. स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल यहाँ पर पॉलिटिक्स दे रखी है, इसे डिस्कस नहीं करेंगे। चलते हैं पहले आर्टिकल की ओर। पहला जो आर्टिकल है ना, वो चौथे वैश्विक सामूहिक प्रवाल विरंजन कार्यक्रम से संबंधित है। Fourth global mass coral bleaching event से संबंधित है। क्यों डिस्कस कर रहे हैं? डिस्कस इसलिए कर रहे हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका की कोरल रीफ वॉच और international coral reef initiative ICRI ने वर्ष 2023-24 में चौथी वैश्विक सामूहिक प्रवाल विरंजन घटना की पुष्टि की है। क्या हुआ है? कोरल रीफ वॉच ये एक संस्था है और दूसरी है इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव। इन दोनों ने प्रवाल विरंजन यानी कि कोरल ब्लीचिंग घटना की पुष्टि की है। इन दोनों ने कहा है कि प्रवाल विरंजन की घटना देखी गई है, कोरल ब्लीचिंग की घटना देखी गई है, इसलिए हम इसे डिस्कस कर रहे हैं। अब पहले तो देख लेते हैं प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग होता क्या है। देखो, किसी रीजन से, जैसे कि समुद्र का जो तापमान है उसमें वृद्धि, या फिर समुद्र की जो लवणता होती है ना, सेलिनिटी, उसमें वृद्धि, या किसी अन्य वजह से कोरल जो होता है ना, उसके ऊपर क्या होता है, उसके ऊपर सफ़ेद सफ़ेद कलर के, जो कि ये अलग अलग कलर के भी हो सकते हैं, ठीक है, इस पे परवाल कहा जाता है, ठीक है, ये कठोर परवाल है, इसके ऊपर होते हैं सेवाल, ठीक है, ये सेवाल होते हैं, ये मर जाते हैं, मतलब अलग अलग जैसे तापमान में वृद्धि है, लवणता है और किसी अन्य वजह से ये जो परवाल होते हैं, परवाल के ऊपर क्या होते हैं, परवाल के ऊपर होते हैं सेवाल, ठीक है, ये सेवाल मर जाते हैं। मरने से क्या होते हैं, इसके ऊपर ये मर जाएंगे ना तो ये परवाल होते हैं ना, ये सफ़ेद सफ़ेद हो जाते हैं, यानी कि ये भी एक ठोस आकृति बन जाती है, ये भी मर जाते हैं। इस कारण से ये इसे कहा जाता है प्रवाल ब्लीचिंग, यानी कि प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है। बात समझ में आ रही? प्रवाल विरंजन क्या होता है, प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग, इसमें क्या होता है, जैसे कि ये है कोरल बना हुआ है, ठीक है, जिसे प्रवाल कहा जाता है, ये कठोर एक चट्टान है, इसके ऊपर क्या होता है, इसके ऊपर सेवाल होते हैं, इसके कारण इसका रंग बिरंगी आकृति होती है। अब ये मर जाते, क्यों मर जाते, या तो तापमान में वृद्धि हुई है, या लवणता में वृद्धि हुई है, या किसी अन्य वजह से, पॉल्यूशन वगैरह की वजह से ये मर जाते हैं, तो फिर ये ऊपर वाले मर जाएंगे तो ये कठोर चट्टान की तरह सफेद सफेद दिखाई देगी। तो इस प्रकार की घटना को प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है। तो आपको ये घटना तो समझ में आ गई होगी। अभी ये दस वर्षों बाद में ये दूसरी बार ऐसी घटना देखी गई है। अब इसके पीछे देखो, प्रवाल विरंजन के पीछे क्या क्या कारक है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो क्या क्या कारण हो सकता है, पहले तो तापमान में वृद्धि, तापमान कैसे वृद्धि हो सकती है, हीट वेव है उनकी वजह से, पॉल्यूशन है, अभी वैसे भी तापमान में वृद्धि हो ही रही है, इन सब की वजह से। साथ ही साथ में सोल, इसे अम्लीकरण यानी कि सेल सेलिनिटेशन, जो लवणता बढ़ जाती है उसमें वृद्धि, पॉल्यूशन, इन सब कारणों से प्रवाल विरंजन है ना, जिसे कोरल ब्लीचिंग कहते हैं, उनकी घटना में वृद्धि देखी गई है या ऐसी घटना सामने आती है। तो पहले इसके कारण, पहले तो हमें पता होना चाहिए कि प्रवाल विरंजन होता क्या है, कोरल ब्लीचिंग होती क्या है, उसके बाद में इसके लिए कारक क्या है, किस कारण से होती है। तो तापमान में वृद्धि हो रही है, हीट वेव आ रही है, समुद्र में अम्लीकरण यानी लवणता हो रही है, प्रदूषण हो रही है, इन सब कारकों की वजह से ये घटना देखी जाती है। तो इस थोड़ा बहुत आपको ये पता होना चाहिए, प्रवाल विरंजन की घटना ऐसी होती है, बाद में ये इसके ऊपर जो प्रवाल होती है वो मर जाते हैं और अंततः वो सफेद चट्टान की भांति दिखाई देती है, ये घटना देखी जाती है। अभी जो है ना, ऐसी घटना क्यों दिखाई दे रही है? ये जो है न्यूज़, ये पैसिफिक ओशियन से संबंधित है, प्रशांत सागर एंड वहां से संबंधित है, क्योंकि वहां पर ऐसी घटना देखी गई। दरअसल वहां क्या है, अभी अल नीनो की घटना दिखाई दे रही है और हमने दो दिन पहले ही देखा था अल नीनो क्या होता है, प्रशांत महासागर में वहां के तापमान में वृद्धि होना, वहां पर गर्म करंट होती है, वार्म करंट होती है, वो ज़्यादा होती है, इसके कारण से वहाँ का जो समंदर है ना, वहाँ सी लेवल है, वहाँ पे टेम्परेचर में वृद्धि हो जाती है, तापमान में वृद्धि हो जाती है, जिसे अल नीनो कहा जाता है। तो इस अल नीनो घटना की वजह से तापमान में वृद्धि हो जाती है, समुद्र का सी सरफेस का जो तापमान है उसमें वृद्धि होगी, तो ये प्रवाल विरंजन यानी कोरल ब्लीचिंग की घटना भी दिखाई देगी। तो इजी सा टॉपिक था, आपको समझ में आ गया होगा। प्रवाल विरंजन की बात की हमने, प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग क्या होता है, तापमान में वृद्धि, लवणता या पॉल्यूशन, इन सब की वजह से जो प्रवाल होते हैं वो मर जाते हैं, इनके ऊपर जो शैवाल होते हैं वो मर जाते हैं, जिसकी वजह से ये सफेद चट्टान की भांति दिखाई देते हैं। इसे प्रवाल विरंजन या कोरल, कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है। उसके बाद में ये जो घटना थी प्रशांत महासागर की थी, वहां पर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वहां पर अल नीनो दिखाई दिया। अल नीनो क्या होता है कि प्रशांत महासागर में वहां का जो सरफेस लेवल है, सी का सरफेस लेवल, उसके तापमान में वृद्धि हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि वहां पर गर्म करंटें चलती है, जो धाराएं होती है वो गर्म होती है, उसके कारण से उसके सतह के तापमान में वृद्धि होती है, इसलिए ऐसी घटना दिखाई देती है। तो दो टॉपिक थे, अल नीनो से संबंधित कुछ पॉइंट थे, कुछ थे प्रवाल विरंजन के संबंधित। फिर हमने कारक भी डिसाइड देखे थे, कारक क्या था, तापमान में वृद्धि, हीट वेव है, समुद्र का अम्लीकरण यानी कि लवण किया वहां पर, और फिर प्रदूषण, ये सब कारक होते हैं। तो इन टॉपिक के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है नागोर्नो काराबाख रीजन है। अब इसमें क्या पता होना चाहिए, इसमें तो एक मैप पता होना चाहिए, लोकेशन पता होना चाहिए कि नागोर्नो काराबाख रीजन कहाँ पर है, इसका बैकग्राउंड वगैरह क्या है। बैकग्राउंड तो वैसे हमारे लिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काम का नहीं है, पर थोड़ा बहुत देख लेते हैं। ये जो लोकेशन है ये अर्मेनिया है, एक अलग कंट्री है। ये है अजरबैजान। पहले ये जो अजरबैजान था, अर्मेनिया था, ये यूएसएसआर का पार्ट था, ठीक है, मतलब रसिया का जो एक्सटेंडेड वर्ड था ना यूएसएसआर, उनका पार्ट था। नाइनटीन नाइनटी वन, उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर विघटन हो गया, मतलब इसका डिसइंटीग्रेशन हो गया, विघटन हो गया। इसकी वजह से ये अलग अलग देश बन गए, अजरबैजान है, आर्मेनिया, ये अलग अलग देशों के रूप में स्थापित हो गए। अब अजरबैजान में है ना वो तर-, तुर्की मुस्लिम है, टर्की जो साम्राज्य है ना वहाँ के मुस्लिम का शासन है, ठीक है, और अजरबैजान में ईसाई शासन है, मतलब ईसाई रूल कर रहे हैं, ठीक है। तो अब अलग अलग गवर्नमेंट है। अब यहाँ पर एक रीजन है जिसे कहा जाता है नागोर्नो काराबाख रीजन कहा जाता है। अब अर्मेनिया क्लेम करता है कि ये हमारा है, अजरबैजान क्लेम करता है कि ये हमारा है। अर्मेनिया ने इस पर आक्रमण करके इसे अब से ये है ना, ये वाला रीजन जो ग्रे कलर का है, ये किसके पास में, ये अर्मेनिया के पास में। ये जो रेड कलर का है ये अजरबैजान के पास में। तो इन दोनों ने ऐसे ऐसे डिवाइड कर लिया है। अब दोनों का क्लेम है, ये है ना, ये बाहर, ये और जो अजरबैजान है वो अर्मेनिया पे अटैक कर रहा है और इस रीजन पे कब्जा करना चाहता है। इसका सपोर्ट कौन कर रहा है? इसका सपोर्ट टर्की, रसिया, इनके द्वारा इसका सपोर्ट किया जाता है, पाकिस्तान का भी सपोर्ट किया जाता है। अब इंडिया का एंगल इसमें क्या होता है, इंडिया का एंगल सिंपल सा है, इंडिया है ना वो अर्मीनिया के थोड़े करीब है। क्यों है? क्योंकि अजरबैजान है ना उसको पाकिस्तान और टर्की का सपोर्ट है। ये जो अजरबैजान है ना ये पूरे यहाँ पे जो टर्की का तुर्की साम्राज्य था उसकी स्थापना करना चाहता है। अजरबैजान में भी जो टर्की साम्राज्य था उसकी स्थापना कर, ये पूरे रीजन पे कब्जा करना चाहता है। और अर्मीनिया है वो खुद को इंडिपेंडेंट बनाए रखना चाहता है। तो इसकी देखो लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, बैकग्राउंड तो थोड़ा बहुत हमने देख लिया ताकि ये हिस्ट्री में पता चल गई हिस्ट्री हिस्ट्री क्या थी, अर्मीनिया अजरबैजान लड़ क्यों रही है। तो ये जो रीजन है इसकी वजह से लड़ रहे हैं, और जो इसमें किस किस का रूल था ये रहा है, इस रीजन के बारे में आपको पता होता है, नागोर्नो काराबाख रीजन के बारे में। अजरबैजान की लोकेशन, ये रसिया, ये जॉर्जिया है, ये अर्मीनिया है, फिर इधर टर्की है, ये ईरान है, किस किस से बाउंड्री है, कहाँ पर लगती है, ये थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। अजरबैजान की कैपिटल कौन सी, अर्मेनिया की कैपिटल कौन सी, अर्मेनिया ये येरेवान कैपिटल है, अजरबैजान बाकू कैपिटल है। तो थोड़ा बहुत इस चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो थ्री डी प्रिंटिंग, ये जो है ना जेदा रीजन, इससे संबंधित है। तो हम नहीं देखेंगे ये थ्री डी प्रिंटिंग वगैरह क्या होती, जेदा रीजन के बारे में बात कर लेते हैं। जेदा रीजन है कहाँ पर, जेदा रीजन कहाँ पर है, ये सऊदी अरबिया है। सऊदी अरेबिया के एक पोर्ट है जेदा। तो आपको बस इतना पता होना चाहिए जेदा कहाँ पर है, जेदा सऊदी अरेबिया में, सऊदी अरेबिया का एक पोर्ट है। ये जो पोर्ट है इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है, because की जब मक्का और मदीना जाना होता है ना तो उसकी लोकेशन है ना यहीं से, मतलब जेदा पोर्ट से होकर मक्का मदीना में आगे जाया जा सकता है। तो इसकी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है जेदा पोर्ट की, जेदा बंदरगाह की, कि मक्का मदीना के लिए जाने के लिए ये इंपॉर्टेंट बंदरगाह हो जाता है। तो इस्लामी जो पवित्र धाम है मक्का और मदीना, तीर्थ यात्रियों को प्रवेश द्वार है ये जेदा पोर्ट। तो जेदा पोर्ट के बारे में आपको इतना पता होना चाहिए ये लोकेशन कहाँ पर है। ठीक है जी, बस इतना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंस था। ये आर्टिकल इंपॉर्टेंस है नहीं, इसमें जो पंकज उदास जी थे इनकी मृत्यु हो गई थी, इनसे संबंधित था, तो काफ़ी टाइम पहले भी न्यूज़ में था सत्ताईस फेब का, तो अभी थोड़ा बहुत इनको कुछ ट्रिब्यूट वगैरह दिया गया इससे संबंधित, तो इसे हम नहीं देखेंगे, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है यूपीएससी के परस्पेक्टिव से। तो चलते हमारे नेक्स्ट नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो यूपीएससी के मेंस परस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें है ना एडिटोरियल है, और ये एडिटोरियल बात करता है ईरान के मध्य जो ईरान इजराइल है और इजराइल में जो टेंशन चल रहा है उसकी शांति कैसे हो सकती है। वैसे इस पर हम डिस्कस कर ही चुके हैं, शांति यही है, टू नेशन की बात करेंगे आफ्टर ऑल। तो आप इसे एक बार पढ़ सकते हो। फाइनली इन टॉपिक को एक बार में खत्म कर लो, क्योंकि आईआर के टॉपिक है, अगर क्वेश्चन बनेगा तो एक एक ही क्वेश्चन बनेगा, तो एक बार में पढ़ के खत्म कर लो, ईजी सा क्वेश्चन बनेगा, इतना टफ नहीं बनेगा, थोड़ा बहुत आप समझ लोगे तो इसको आंसर कर पाओगे, मेंस में बनेगा जो भी क्वेश्चन बनेगा। फिर हम है ना यूएनएससी के बारे में देख लेते हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि प्रीलिम के पर्सपेक्टिव से ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो पहले तो यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, ये यूएन के छह जो प्रिंसिपल ऑर्गन है उसमें से एक है। यूएन के अलग अलग प्रिंसिपल ऑर्गन है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, फिर वहाँ की जो संस्था होती है वो अलग अलग काउंसिल है, तो उसमें से एक है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, छह ऑर्गन में से एक है। स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। पहला सेशन ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। मेंबर कितने होते हैं?
यूएनएससी के परमानेंट मेंबर है पाँच और पंद्रह है, दस है, वो परमानेंट नहीं, नॉन परमानेंट मेंबर है। मतलब टोटल पंद्रह है, पाँच परमानेंट मेंबर है, पी फाइव कहा जाता है जिसे, और दस है वो नॉन परमानेंट है। पी फाइव आपको पता होगा, UK, US, Russia, China, France, ये सब परमानेंट है। और फिर नॉन परमानेंट जो दो साल में चुने जाते हैं, जो पी फाइव मेंबर है वो, और यूएनएससी के जो मेंबर होते हैं वो इसमें इलेक्ट होते हैं और मैम वोटिंग करते हैं। प्रेसिडेंसी किसके पास में ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। वोटिंग पावर क्या होती है, बाकी जो है वो एक वोट होगा, और जो वीटो पावर है वो ओनली पांच कंट्री के पास में, बाकी जितने देश है एक वोट वो एक देश के पास में होगा, बाकी ये वीटो पावर वो ओनली पांच देशों के पास में होगा, आपको पता होना चाहिए। फिर कुछ इंपॉर्टेंट रेजुलेशन है, ये याद होना चाहिए। यूपीएससी प्रीलिम में डायरेक्ट रेजुलेशन पूछा जाएगा कि ये रेजुलेशन किससे संबंधित है, तो तेरह तिहत्तर जो रेजुलेशन है ये टेररिज्म से संबंधित है। फिर बारह तिरसठ सड़सठ है, ये भी किससे, ये भी टेररिज्म से संबंधित है। एक रेजुलेशन है फिफ्टीन फोर्टीन मतलब पंद्रह चालीस, ये रेजुलेशन किससे संबंधित है, ये न्यूक्लियर वेपन है, केमिकल वेपन है, इनसे संबंधित रेजुलेशन है। तो कुछ इन रेजुलेशन के बारे में भी आइडिया होना चाहिए। फिर इंडिया में क्या है, इंडिया और यूएनएससी के बारे में, इंडिया सात बार है ना नॉन परमानेंट मेंबर रह चुका है यूएनएससी का, और आठवीं टर्म दो हज़ार इक्कीस बाईस में रहा था। फिर पीस कीपिंग फोर्स में भी इंडिया ने काफ़ी हेल्प करी है, तो ये कुछ इंडिया के बारे में पॉइंट थे। फिर एक जी फोर कंट्री है, जी फोर में कौन कौन सी है, ब्राजील है, जर्मनी है, जापान है और इंडिया है। ये परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं और यूएनएससी में रिफॉर्म के बारे में बात करते हैं। रिफॉर्म क्या है आपको आइडिया होगा, ये अभी काम नहीं कर पा रही, एक्टिवली काम नहीं कर पा रही, ये इरेस्पॉन्सिबल हो चुकी है। फिर एक कमेटी है, देखो एक तो हमने बात करी थी जी फोर की, जिसमें इंडिया, जर्मनी, जापान, देखो ये है जी फोर है, तो जी फोर के बारे में ब्राजील, इंडिया, जर्मनी, जापान, ये चार देश है। एक कॉफ़ी भी है, ठीक है, एक कॉफ़ी ऑर्गेनाइजेशन, उसमें कौन कौन से, उसमें ये रहे कॉफ़ी क्लब कहा जाता है, जैसे Italy, Spain, Australia, Canada, South Korea, Argentina, ये पाकिस्तान। ये देश क्या करते हैं, ये देश ये देश विरोध करते हैं यूएनएससी में ना तो सुधार होने चाहिए ना पांच के अलावा कोई मेंबर जुड़ना चाहिए। तो ये जैसे पाकिस्तान इंडिया का विरोध करता है, ऑस्ट्रेलिया जापान का विरोध करता है, इसे कॉफ़ी क्लब कहा जाता है। और सुधार क्या करने, सुधार तो आपको आइडिया होगा कि पी फाइव में एक्सटेंड करना चाहिए, ये सारे सुधार हैं। तो ये इससे संबंधित है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो मेंस के इंडियन सोसाइटी का टॉपिक उससे कवर हो सकता है। इसमें जो ब्लैक मैजिक होता है ना, काला जादू, उसके बारे में बात की गई है, और जो अंधविश्वास होता है ना उससे संबंधित बात की गई है। तो उसके बारे में थोड़ा बहुत पॉइंट है, कुछ देख लेते हैं कि अंधविश्वास पहले क्या होता है, कैसे इसमें फैला जाता है, इसके बारे में बात करते हैं। अभी कुछ रिपोर्ट है, देखो एनसीआरबी मतलब नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है, उसके अकॉर्डिंग रिपोर्ट आई है कि अड़सठ परसेंट है उनकी हत्या की गई है किसी जादू टोनों की वजह से। दो लोगों की मृत्यु हो गई केरल में, किसकी वजह से, अंधविश्वास की वजह से। तो ये कुछ आंकड़े हैं भाई, कितने लोग कहाँ पर किस राज्य में मरे हैं, अंधविश्वास की वजह से कितनी मौतें हुई है, और जादू टोनों की वजह से कितने लोगों की मौत हुई है, कितने लोगों की बलि चढ़ाई गई है, ये कुछ आंकड़े दे रखे हैं। इसके अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए सोसाइटी में तो वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो, मेंस में क्वेश्चन आ सकता है जीएस पेपर टू में, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में ये डेटा है ना, आप थोड़ा बहुत याद रख सकते हो।
उसके बाद में बात कर लेते हैं अंधविश्वास क्या होता है। अंधविश्वास ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें क्या होता है, ऐसी कोई फैक्ट नहीं है, मतलब ऐसी कोई तथ्य नहीं है, फिर भी लोग उसे माने जा रहे हैं, ऐसी प्रथाओं को अंधविश्वास कहा जाता है। अंधविश्वास के खिलाफ भारत में कोई स्पेसिफिक कानून तो नहीं है, हमारे पास कोई एक्ट तो नहीं है, बट कुछ प्रोविजन है जिनके माध्यम से अंधविश्वास को टैकल किया जाता है या इसको खत्म करने की कोशिश की जाती है। जैसे आईपीसी की धारा 302, इसमें हत्या की सजा होती है, उसमें अंधविश्वास है या मानव बलि है उसको संज्ञान में लेके भी सजा सुनाई जाती है। फिर आईपीसी की धारा 925, दो सौ पंचानवे ए, इसमें भी अगर किसी व्यक्ति को हत्या के लिए प्रोत्साहित किया जाता है या हत्या की धारणा के लिए प्रोत्साहित किया जाता है या धार्मिक भावनाओं के लिए उकसाया जाता है या धार्मिक विश्वासों का अपमान किया जाता है, उसके तहत उसे सजा सुनाई जाती है। फिर हमारा जो आर्टिकल 51 ए है वो बात क्या करता है, ये बात करता है फंडामेंटल ड्यूटीज़ की। इसमें भी वैज्ञानिक सोच डेवलप करनी है, अंधविश्वास नहीं मानना है, मानवतावाद को अपनाना है, ये हमारा मौलिक कर्तव्य भी है। फिर ड्रग्स और मैजिक रेमेडीज एक्ट है, उसमें भी अंधविश्वास है ना, उसको रोकने का प्रयास किया गया है। तो ये कुछ भारत में प्रावधान किया गया है जो अंधविश्वास को रोकने का प्रयास करते हैं। उसके बाद में अलग अलग राज्यों में अलग अलग कानून है, जैसे बिहार में भी कानून बनाया गया, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, ये सारे कानून आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं। अगर आप किसी राज्य से संबंधित हो और उस स्टेट की एग्जाम देनी है तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए। बाकी स्टेट स्पेसिफिक कानून है, आपको एग्जाम्पल के लिए यूज़ कर सकते हो मेंस में कि ये पे जादू टोना से संबंधित बिहार ने पहला कानून बनाया गया था 99 में। ऐसे देश को भी, देश में भी एक, एक कानून होना चाहिए ताकि देश में पूरे में इंप्लीमेंट किया जा सके। इस प्रकार के एग्जाम्पल देके आप लिख सकते हो। बाकी ऐसे सारे याद रखने की आवश्यकता नहीं है। और उसके बाद में जो ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन भी होता है, क्योंकि हमारा फंडामेंटल राइट जो 14 है ना, वो बात करता है कि सभी इक्वल है। 21 है वो जीवन जीने के अधिकार के बारे में बात करता है। अगर इस प्रकार से किसी की मृत्यु हो रही जादू टोना की वजह से, तो हमारे मूल अधिकारों का उल्लंघन है। फिर सार्वजनिक व्यवस्था की उल्लंघन है। इन सबको देखते हुए इसे खत्म करने की जो ये प्रथाएं होती है उनको खत्म करने का प्रयास किया जाना चाहिए। फिर क्या क्या होता है, अंधविश्वास होती है, नीम हकीम पे होता है, ये सारी चीज़ें इसमें फॉलो की जाती है। अब ब्लैक मैजिक होता क्या है, झूठा पर विश्वास, मतलब ऐसी कोई चीज़ है जिसका कोई फैक्ट अवेलेबल नहीं है, उस पर विश्वास करना अंधविश्वास कहलाता है। तंत्र मंत्र, वो जादू टोना वगैरह में विश्वास करना, उसमें किसी व्यक्ति को फंसाना, किसी और पर्पज से फंसाना, उसके पैसे हड़पना, ये सारी चीज़ें होती है। जैसे सुपरस्टिशन, उसमें कहते हैं फॉल्स बिलीव, मतलब पूरी विश्वास नहीं होता फिर भी उसको विश्वास किया जाता है। फिर रिचुअल्स, ऐसे धार्मिक रिचुअल अपनाए जाते हैं, डर फैलाया जाता है, एंजाइटी फैलाई जाती है। इसमें क्या होता है, इमेच्योरिटी होती है तो मैच्योर नहीं होते, और इलिटरेसी है, इसकी वजह से ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो इस पॉइंटों को आप यूज कर सकते हो। तो ये पूरा हमारा आर्टिकल अंधविश्वास से संबंधित था, मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है यूएन वुमेन से संबंधित। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इससे संबंधित है, डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। इसमें क्या बात की गई, यूएन वुमेन के बारे में बात की कि इसका क्या लोग कब बनाया गया था, क्या इसकी भूमिका है, ये सब बारे में बात करता है। तो संयुक्त राष्ट्र महिला, इसे 2010 में स्थापित किया गया था। क्या काम करता है ये, लैंगिक समानता यानी कि जेंडर इक्वलिटी की बात करता है, और महिला सशक्तिकरण यानी कि वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर, बात करता है।
यानी कि ये महिलाओं की समानता की बात करता है, विमेन एम्पावरमेंट की बात करता है। महिलाओं के खिलाफ कोई अगर भेदभाव हो रहा है, महिलाओं की भागीदारी नहीं है, सामाजिक रूप में भागीदारी नहीं है, आर्थिक रूप में भागीदारी नहीं है, राजनीतिक रूप से अगर महिलाओं की भागीदारी नहीं है, उन सब चीज़ों में ये फोकस करता है। कहीं पे भी महिलाओं के खिलाफ हिंसा हो रही है तो उसे रोकने का प्रयास करता है। महिलाओं की आर्थिक सशक्तिकरण यानी इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट की बात करता है। महिलाओं के पास रोजगार होना चाहिए, आय में जो समानता वो होनी चाहिए महिलाओं के साथ। फिर महिला नेतृत्व की बात करता है, लीडरशिप होनी चाहिए महिलाओं के पास में, इनकी पॉलिटिकल भागीदारी होनी चाहिए। लिंग के आधार पर जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, उसमें भी महिलाओं के साथ जो भी भेदभाव हो रहे हैं उसमें कम किया जाना चाहिए। ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की गई है और इन सबसे संबंधित ये कार्य करता है। तो ये हमने देख लिया भारत में क्या पहल की गई है महिलाओं को बढ़ाने के लिए या जेंडर इक्वलिटी के लिए या इनके मध्य जो अंतर है उसको कम करने के लिए भारत के द्वारा क्या कुछ प्रयास किए गए हैं उनके बारे में। तो ये सारे एग्जाम्पल दे सकते हो, भारत में ये सारे प्रयास किए गए, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला शक्ति केंद्र, राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना की गई, सुकन्या समृद्धि योजना लाई गई है, महिला उद्यमिता है यानी कि विमेन एंटरप्रेन्योर की बात करते हैं। इसमें ई महिला हाट है। ई महिला हाट क्या है? ई महिला हाट बात करती है कि महिलाओं को उद्यमी बनाया जाए, इसके लिए ऑनलाइन जो चीज़ें होती है उसको प्रमोट किया जाए, उसके बारे में बात करता है। कस्तूरबा गांधी विद्यालय खोले गए हैं जहां पर बालिकाएं जाके पढ़ सकती है। ये सारी चीज़ें की गई है भारत में महिलाओं को प्रमोट करने के लिए। जेंडर जो इनइक्वलिटी है, जो वुमेन इनइक्वलिटी है, महिला में जो लैंगिक आधार पर भेदभाव है, अंतर कम है, उसे कम करने का प्रयास किया गया है। अब इसके बारे में ये कुछ इंडेक्स भी जारी करता है, जैसे महिला सशक्तिकरण इंडेक्स या महिला सशक्तिकरण सूचकांक। तो इसमें क्या बात करता है, ये महिलाओं की सुरक्षा के बारे में बात करता है और यूएनडीपी की सबसे पहले इसे जारी कौन करता है, पहला पॉइंट ये है कि ये किसे जारी कौन करता है, इसे संयुक्त राष्ट्र महिला द्वारा और यूएनडीपी के द्वारा, दोनों के संयुक्त राष्ट्र United Nation women plus UNDP के द्वारा इसे जारी किया जाता है। पहला पॉइंट आपको ये पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है, ये पांच आयामों के आधार पर काम करता है। पहला आयाम जीवन और स्वास्थ्य, शिक्षा, कौशल निर्माण, ज्ञान। तीसरा श्रम और वित्तीय समावेशन, निर्णय लेने में भागीदारी, हिंसा से मुक्ति। ये पांच आयाम है। देखो बहुत सारी रिपोर्ट रिलीज होती है, सारे आपको याद नहीं रहेंगे, इनके डायमेंशन वगैरह से होते हैं ना, आयाम वगैरह वो याद नहीं रहते। थोड़ा बहुत रखने की याद कोशिश करो तो कर सकते हो, बाकी इतनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट नहीं है कि सारी चीज़ याद करो। तो ये पांच इसमें दे रखे आयाम, अगर पढ़ सको याद रख सको तो कर लो, बाकी सारे याद रहते नहीं है। यूपीएससी एक आध क्वेश्चन पूछता है, कई बार ऐसी बड़ी रिपोर्ट होके तो पूछे भी आयाम, ठीक है, बट ये इतनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट नहीं है, अगर याद रख सके तो कर लो, बाकी तो आपके हिसाब से है, ठीक है। फिर एक होता है जेंडर, ये ग्लोबल जेंडर पायरिटी इंडेक्स है, इसके बारे में इसे भी कौन रिलीज करता है, वैश्विक लिंग समानता सूचकांक, इसे भी जो ह्यूमन वुमेन और यूएनडीपी के द्वारा इसे रिलीज किया जाता है। इसमें भी सेम जो आयाम वगैरह है, तो आयाम आपको याद नहीं होना चाहिए, कौन रिलीज करता है इतना तो पता होना ही चाहिए। तो वैश्विक लिंग समानता सूचकांक इसे यूएनडीपी और यूएन वुमेन के द्वारा रिलीज किया जाता है। एक सारे इंडेक्स ले लो, कौन रिलीज करता है और एक बार में बैठ के कौन रिलीज करता है और आयाम क्या है, एक बार में खत्म कर दो। बार बार ऐसे आते रहेंगे न्यूज़ में तो हर दिन आएंगे, सारे ऐसे याद रहेंगे नहीं। तो एक बार बैठो, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सूची निकाल लो, वहाँ कहीं जगह आपको मिल जाएगी ऐसी बनी बनाई, और उसमें कौन रिलीज करता है और फिर उसके आयाम क्या होता है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट याद कर लो और सारी एक बार में बैठ के खत्म कर लो। प्रीलिम वैसे पास ही है तो एक बार में बैठ के खत्म कर लो, ऐसे बार बार ट्रैक करने की आवश्यकता नहीं है। वैसे देखो ये पूछ ही लिया है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के बारे में, इसे कौन रिलीज करता है, इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज किया जाता है। तो ऐसे यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, कई बार आयाम का क्वेश्चन पूछा है। तो ये आर्टिकल इससे संबंधित है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो क्लाइमेट लिटिगेशन से संबंधित है। क्या वो सुप्रीम कोर्ट है ना जजमेंट दिया है कि क्लाइमेट जो है ना वो प्रदूषित वगैरह हो रहा है, तो इन्वायरमेंट है वो हमारा फंडामेंटल राइट है, ऐसे सुप्रीम कोर्ट ने बात की है। तो इस आर्टिकल में कहा गया है कि इस प्रकार की सुप्रीम कोर्ट जो जजमेंट दे दिया है ना सुप्रीम कोर्ट ने, ये लिटिगेशन को बढ़ा दिया, बढ़ा देगा। मतलब सुप्रीम कोर्ट में ऐसे केस अब और भी ज़्यादा आएंगे, मुकदमेबाजी बढ़ेगी। मुकदमेबाजी क्यों बढ़ेगी? मुकदमेबाजी इसलिए बढ़ेगी, अब लोग है ना छोटी छोटी बातों को लेकर कोर्ट में जाएगी तो ये मुकदमेबाजी बढ़ेगी, कोर्ट का जो कार्रवाई है ना उसमें बाधा आएगी। तो ये पूरा इससे संबंधित है। ऐसे कुछ पॉइंट है वो आप है ना मेंस में यूज़ कर सकते हो। बाकी इसमें इनडायरेक्टली मैं तो डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से तो क्वेश्चन इस पर बनेगा नहीं ना, प्रीलिम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बस मेंस में ऐसे पॉइंट यूज़ कर सकते हो। अगर सुप्रीम कोर्ट ऐसे वर्डिक्ट देता है जिसकी वजह से क्या होता है कि लिटिगेशन बढ़ जाती है, मुकदमेबाजी बढ़ जाती है। ये यूएन की एक रिपोर्ट है, देखो ग्लोबल क्लाइमेट लिटिगेशन रिपोर्ट है, उसके अकॉर्डिंग 65 देशों के बारे में बात की कि यहाँ पर इक्कीस सौ अस्सी मामले हैं जो जलवायु से संबंधित लंबित है, मतलब वहाँ पे चल रही है कार्रवाई। तो ऐसे मामलों में बढ़ जाती है, मुकदमेबाजी बढ़ जाती है, जिसका नुकसान होता है कि न्यायालय की जो कार्रवाई है वो भी बाधा होती है और जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसमें भी बाधा आती है, क्योंकि छोटी छोटी बातों को लेकर कोर्ट में चले जाते हैं लोग। तो ये सब चीज़ें बात की गई है। फिर क्लाइमेट चेंज में वनरेटिव वगैरह है, तो इस चीज़ में तो आपको देखने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एसिडिफिकेशन के बारे में, सॉइल एसिडिफिकेशन के बारे में, यानी जो मृदा होती है ना उसमें अम्लीयता के बारे में है। ये जो है Indian express का आर्टिकल है। तो पहले तो मृदा में अम्लीयता होती क्या है, कैसे पता चलता है कि मृदा है वो अम्लीकरण हो चुका है? पीएच होता है, ठीक है। अब पीएच में क्या होता है, यहाँ से ऊपर होता है क्षारीय, ठीक है, और नीचे होता है अम्लीय, ठीक है। अब सात से अगर नीचे है तो वो अम्लीय है, सात से ऊपर है तो वो क्षारीय है, मतलब ऊपर है तो बेसिस है, ठीक है, नीचे है तो वो एसिड है। इस प्रकार से पता किया जाता है। तो सात से नीचे है उसके मतलब है वो मृदा है, वो अम्लीय है, वो सॉइल है, वो एसिडिफिकेशन हो चुका है। तो ऐसे इस प्रकार से पता किया जाता है, यानी पीएच स्केल के माध्यम से पता किया जाता है। अब ये किस कारणों से होता है, क्या रीजन है इसके लिए रेस्पॉन्सिबल? एक तो जो हम यूज करते हैं ना उर्वरक, ठीक है, फर्टिलाइजर यूज करते हैं, जैसे अमोनिया नाइट्रेट बेस, जो नाइट्रोजन जो बेस उर्वरक होते हैं, जो फर्टिलाइजर होते हैं, उसके उपयोग से मृदा में जो अम्लीकरण की मात्रा है या फिर मृदा में जो एसिडिफिकेशन की मात्रा है वो बढ़ जाती है। साथ ही साथ में नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है, जिसकी वजह से भी होता है। पौधों की कटाई, मतलब पौधों में कुछ चीज़ें होती है उसके साइड में वो हटा देते हैं, जिसकी वजह से ये चीज़ें होती है, ये सारी ये होती है, मतलब बेसिस होती है, ठीक है। अब इनको हटा दोगे तो अम्लीयता की मात्रा बढ़ेगी। तो एक तो क्या होता है, एक उर्वरक यानी फर्टिलाइजर का ज़्यादा यूज़ करना और नाइट्रोजन का ज़्यादा यूज़ करना और पौधों में सामग्री होती है उसको हटा देना साथ ही साथ में हम मृदा को टेस्ट नहीं करते, कंटिन्यू कोई भी एक उर्वरक यूज करते जाते हैं, जिसकी वजह से भी अम्लीकरण हो जाता है। तो अम्लीकरण होने से क्या होता है कि उसकी फसल की जो क्वालिटी होती है, एक तो वो क्वालिटी कम हो जाती है, साथ ही साथ में गिरावट आ जाती है, हिल्ड कम हो जाती है। इस साल अगर आपने कोई फसल बोई थी वो 50 किलो हुई थी, तो नेक्स्ट ईयर वो है ना 10 किलो हो जाएगी, तो उसकी हिल्ड उत्पादकता कम हो जाती। तो ये चीज़ समझ लो कि अम्लीयता की वजह से उत्पादकता कम हो जाती। और साथ ही साथ में क्या होता है, अगर ज़्यादा एसिडिफिकेशन होगा तो ग्राउंड लेवल का जो वाटर है उसमें भी प्रभावित होगा, वो भी दूषित हो जाएगा, प्रदूषित हो जाएगा, जहरीली धातुएं उसमें जो हो जाएगी और जो ग्राउंड लेवल का वाटर है वो भी खराब हो जाएगा। तो कुछ पॉइंट ऐसे समझ सकते हो मृदा में सॉइल एसिडिफिकेशन का प्रभाव क्या होता है। फिर एक होता है ये सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, ये क्या होता है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन यानी कि मृदा जैविक कार्बन क्या होता है। अब इसका उपयोग करना चाहिए, क्यों करना चाहिए? देखो कई पेड़ पौधे होते हैं, पत्तियां होती हैं, जीवाश्म होते हैं, ये पृथ्वी में लगे लंबे समय से दबे हुए होते हैं। लंबे समय से दबे होने से क्या होता है, ये अच्छे उर्वरक यानी फर्टिलाइजर का काम करते हैं। अगर जमे हुए तो नीचे काफ़ी टाइम के बाद में ये पिघल जाएंगे, पिघल जाएंगे, उर्वरक बन जाएंगे, तो ये है ना अच्छे पोषक तत्वों का काम करेगी। तो मृदा में इसका उपयोग करना चाहिए, ये जो मृदा जैविक कार्बन है ना इनका उपयोग करना चाहिए, इसके उपयोग को बढ़ावा देना चाहिए। और ये होते क्या है, ये जो पौधे होते हैं, जानवर होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, पत्ती लकड़ियाँ, ये समय लंबे समय तक दबे रहते हैं। दबे रहने से क्या होते हैं, ये जो उर्वरक में बदल जाते हैं, ये काफ़ी इसमें न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्व तो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो इनका उपयोग करने से जो मृदा उसको लाभ भी होता है। तो ये इसके बारे में बात की गई है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो भारत ने फिलीपींस को ब्रह्मोस जो क्रूज मिसाइल है उसकी पहली खेप सौंपी है, उससे संबंधित है। तो सुर्खियों में इसकी वजह से कि पहली जो होती वो सौंप दी है, मतलब भारत और फिलीपींस के मध्य ब्रह्मोस जो क्रूज मिसाइल है उसकी डील हुई थी, तो पहली अभी डील है वो हो चुकी है, मतलब पहली जो है ना वो भेजी जा चुकी है, ब्रह्मोस मिसाइल पहली भेजी जा चुकी है, इसलिए सुर्खियों में। तो 2023 में हुई हुई थी, 2022 में 375 मिलियन अमेरिकन डॉलर था इसका वैल्यू, और इसमें अभी भेज दिए गए हैं। इसमें क्या होगा, भारत इससे पहले गुआना को भी 228 मिलियन है वो विमान भेज चुका है, और कैरिबियाई देशों में भी इस प्रकार की डील की चुकी है। तो ये भारत के है ना निर्यात को बढ़ावा देगा, मतलब भारत की डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने में हेल्प करेगा। भारत चाहता है कि अभी है ना डिफेंस के सेक्टर में भारत इंपोर्ट ज़्यादा करता है, तो भारत को इंपोर्टर से एक्सपोर्टर बनना है, भारत दूसरे देशों को ज़्यादा भेजे, ऐसी भारत को स्थिति लानी है। इसके लिए भारत ने टारगेट भी रखा है कि हमारा टारगेट है वो की है कि हम भारत के जो रक्षा जो निर्यात है ना उसको 175 करोड़ रुपए तक लेके जाना है, मतलब टू पच्चीस बिलियन अमेरिकन डॉलर तक लेके जाना है। हमारा जो निर्यात का एक्सपोर्ट है, मतलब डिफेंस का जो एक्सपोर्ट है उसको इतना बढ़ा कर लेके जाना है। इसके लिए भारत ने कई सारी पहलें भी की है। क्या क्या पहले की है, इसके लिए रक्षा निर्यात प्रोत्साहन योजना लेके लेके आई है, मतलब कि डिफेंस के सेक्टर में ना इसको प्रोत्साहन करने के लिए स्कीम लेके आए हैं। फिर रक्षा उत्कृष्टता नवाचार योजना लेके आए हैं, रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया लेके आए। तो ये सारे पॉइंट आप याद रख सकते हो कि भारत ने डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए क्या क्या कोशिशें करी है।
अब इसमें कुछ चैलेंजेस भी आते हैं, चुनौतियां भी आती है। क्या क्या चैलेंज आता है? पहले तो है ना, भारत डील में काफ़ी समय लगा लेता है कि अभी डील करिए दो चार साल तक वो चीज़ मंजूरी लगने में टाइम लग मिल जाता है, मंजूरी लेने में भी टाइम लग जाता है, साथ ही साथ में उसको पूरा करने में भी टाइम लगा जाता है। तो हमारे जो कंपिटिटर देश है जैसे चाइना है वगैरह, वो जल्दी से उस डील को पूरा कर लेते हैं, भारत टाइम ज़्यादा लगाता है, इसलिए भारत के साथ में ये डील होने में टाइम लग जाता है। और गुणवत्ता को लेकर भी भ्रम है कि भारत की जो क्वालिटीज़ होती है वो काफ़ी ख़राब होती है, इसके लिए भी काफ़ी सारी पहले चलती है। फ़ायदे क्या होंगे? फ़ायदे एक तो रणनीतिक लाभ होंगे, हम अगर किसी देश को एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसके साथ में हम अच्छे संबंध बढ़ा सकते हैं, इससे क्या होगी, हमारी फ्रेंडशिप संबंध बढ़ेंगे, तो ये सारी चीज़ें भी फायदे होगी। और भारत का एक स्ट्रेंथ हो गई, इकोनॉमिक ग्रोथ भी मिलेगी, तो ये सारी चीज़ें फायदे हो सकती है। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में बात करते हैं तो ये प्रीलिम के बारे में इसके लिए कुछ पॉइंट जान लो। इसे है ना भारत और रसिया के द्वारा मिलकर बनाया गया था। ब्रह्मपुत्र भारत की रिवर और मॉस्को ये रसिया की रिवर, इन दोनों के नाम पर इसका नाम ब्रह्मोस पड़ा है। ये मिसाइल है क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल क्या होती है? ये ऐसी चलती है, ये क्रूज मिसाइल ऐसी सीधे चलती है। सीधे चलने से क्या होता है, इसकी स्पीड एक तो तेज होती है, ऊंचाई पे नहीं चलती, इस प्रकार से नहीं चलती, ये सीधी चलती तो स्पीड तेज होती है और इसे डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है, मतलब जो रेडार वगैरह होते हैं उसकी पकड़ में ही नहीं आती है। स्पीड कितनी होती है? टू से थ्री मैक, मतलब सुपरसोनिक स्पीड होती है, बहुत तेज चलती है। तो ये सुपरसोनिक यानी कि साउंड की स्पीड से भी तेज चलती है। क्रूज मिसाइल यानी कि सीधे चलती है, और ये होती है जेट इंजन पे चलती है, मतलब सीधे चलती है और रेडार की पकड़ में नहीं आती है। इसे फायर एंड करो और फॉरगेट, मतलब दागो और भूल जाओ, एक बार दाग दो फिर भूल जाओ, क्योंकि ये काम करके ही आएगी, ना तो इसे को रोक सकता है ना ये रेडार में आएगी। ये दिक्कत क्या है कि इसकी जो है ना एरिया वो कम है, ये दो सौ नब्बे किलोमीटर का एरिया तक ही कवर कर सकती है। तो भारत का टारगेट है इसे पाँच सौ से छह सौ किलोमीटर तक और रेडार इसकी बढ़ाई जाए, मतलब एरिया कवर है उसको और भी बढ़ाया जा सके। तो ये कुछ ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में तथ्य थे, ये आपको पता होना चाहिए कि एक तो सुपरसोनिक मिसाइल है, क्रूज मिसाइल है, जो रेडार वगैरह होते हैं उनकी पहुंच में नहीं आती है। एरिया कितना कवर करती है, ये दो सौ किलोमीटर तीन सौ किलोमीटर का एरिया कवर करती है। टारगेट है कि इसे छह सौ किलोमीटर तक ले जाया जाए। दागो और भूल जाओ, फायर एंड फॉरगेट के जो सिद्धांत है उस पर कार्य करती है, जेट इंजन का यूज हो जाता है। तो कुछ ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में पॉइंट आपको पता होने चाहिए, ठीक है जी। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो डब्ल्यू एच ओ की रोगी सुरक्षा वैश्विक मंत्री स्तरीय शिखर सम्मेलन हुआ था, उसमें patient safety rights charter launch किया गया, ठीक है। तो ये पेशेंट सेफ्टी राइटर जो चार्टर है सबसे पहले इसे किसने लॉन्च किया, पहला पॉइंट आपको ये पता होना चाहिए। पेशेंट सेफ्टी राइट चार्टर किसे किसने इसको लॉन्च किया गया, पहला पॉइंट पता होना चाहिए। तो इसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। पहला चीज क्या आपको पता होना चाहिए, पेशेंट सेफ्टी राइट जो चार्टर है उसको किसने लॉन्च किया है, डब्ल्यू एच ओ ने। कब लॉन्च किया है, डब्ल्यू एच ओ की एक रोगी सुरक्षा वैश्विक मंत्री स्तरीय शिखर सम्मेलन हुआ था, ठीक है, मिनिस्ट्री लेवल का एक शिखर सम्मेलन हुआ था डब्ल्यू एच ओ का, उसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया है और कब किया ये पता चल गया, ठीक है। अब ये क्या कार्य करता है, पेशेंट्स होते हैं ना, उनकी सुरक्षा के बारे में बात करते हैं, उनकी सुरक्षा के बारे में दे रखा है किस प्रकार के उनको सुरक्षा पहुंचाई जानी चाहिए। इसमें कुछ डेटा भी दे रखा है कि इतने पेशेंट है वो इस वजह से मर जाते हैं, इतने पेशेंट को, जैसे सारे डेटा याद रखने की आवश्यकता नहीं है। दस पेशेंट है उनमें से ट्रीटमेंट अच्छा नहीं मिलता है, कोई एक पेशेंट ऐसा होता है वो अच्छे ट्रीटमेंट न मिलने की वजह से, ध्यान न होने की वजह से डॉक्टर की, इस वजह से भी उसकी मृत्यु हो जाती है। तो कुछ यहाँ पर चिंता भी व्यक्त की गई। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, किसने लॉन्च किया ये चीज़ पता होनी चाहिए। फिर इसके साथ में ये दे, सारे चार्टर दे रखे, समय पर प्रभावी उसको देखभाल की जानी चाहिए। ये पॉइंट है ना, कहीं मेंस में इससे संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए ना तो मिलते जुलते वहां पर आप यूज कर सकते हो कि सुरक्षित और स्वास्थ्य की देखभाल होनी चाहिए, योग्य है वो सक्षम जो कर्मी होती है वही देखभाल करे, और सुरक्षा जो उपदार होते हैं उनके उपयोग किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट है आप देख सकते हो, इनका पॉइंट का यूज यूज है ना आप किसी और क्वेश्चन में भी कर सकते हो कि इस प्रकार से किसी के भी जो चार्टर का है ना वो देख यूज कर सकते हो। ठीक है जी। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो जूनो मिशन से संबंधित है। पहला पॉइंट, सबसे पहले जूनो मिशन किसका है? नासा का है। क्यों लॉन्च किया गया था? ये लॉन्च किया गया था बृहस्पति, ठीक है, जुपिटर। जुपिटर का एक मून है जिसका नाम है आयो। बृहस्पति का एक मून है जिसका नाम है आयो। वहां पर जो पूरी जांच थी वहां का पता लगाने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। जूनो मिशन किसका है? नासा का है। क्यों लॉन्च किया गया था? बृहस्पति एक ग्रह है जिसका नाम है जुपिटर, बृहस्पति का हो या जुपिटर का हो एक ही है। वहां पर एक मून है जिसका नाम है आईओ, मतलब हमारा जो चंद्रमा है वैसे ही बृहस्पति का भी एक चंद्रमा है जिसका नाम है आईओ। वहां पर पूरी जांच करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। ठीक है, अभी इसने क्या बात कही है, इस जो है ना जूनो मिशन ने बृहस्पति का जो उपग्रह है जिसका नाम है आईओ, वहां पर ज्वालामुखी वोल्केनिक इरप्शन की बात की है, ज्वालामुखी उद्गार की बाद में बात की है कि वहां पर ज्वालामुखी उद्गार होता है, इस प्रकार की फोटो भेजी है। ठीक है, तो चंद्रमा में आयो जो सौरमंडल है वहां पर ज्वालामुखी सबसे सक्रिय है, सबसे ज्यादा सक्रिय कहां पर, कौन से उपग्रह पर देखे गए चंद्रमा के, मतलब जितने भी चंद्रमा है उनमें सबसे ज्यादा जो ज्वालामुखी है वो कहां पर देखे जाते हैं, वो आईओ पर। आईओ किसका उपग्रह है? आईओ बृहस्पति का उपग्रह है। ठीक है, जूनो मिशन के बारे में बात करें 2011 में इसे लॉन्च किया गया था। किसके लिए लॉन्च किया था? बृहस्पति ग्रह है, ठीक है, जुपिटर है, उसकी उत्पत्ति ओरिजिन कैसी होता, उसका डेवलपमेंट कैसे होता, उसको समझना और बृहस्पति की जांच करना, वहां पर क्या चीजें हैं, किस प्रकार से काम करते, वो सारी चीजें जांच करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। 2025 तक ये कार्य करेगा, उसके बाद में ये समाप्त हो जाएगा, मतलब बाद में ये वापस आ जाएगा। तो ये जूनो मिशन के बारे में आइडिया होना चाहिए। नासा का मिशन है, बृहस्पति के उपग्रह आईओ पर भेजा गया है, वहां की जानकारी दे रहा है, 2011 में लॉन्च किया गया था। तो कुछ पॉइंट आपको आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो है वो ड्रैगन फ्लाई के है। ड्रैगन फ्लाई के बारे में, ये भी किसका है? नासा का है। कब भेजा जाएगा? ये 2028 में भेजा जाएगा। ये कहां पर भेजा जाएगा? शनि यानी कि सैटर्न, सैटर्न का एक उपग्रह है जिसका नाम है टाइटन, वहां पर भेजा जाएगा। यानी कि सैटर्न का एक चंद्रमा एक बोलो या मून बोलो जिसका नाम है टाइटन, वहां पर ड्रैगन ड्रैगन फ्लाई मिशन को भेजा जाएगा। तो ड्रैगन फ्लाई के बारे में कुछ पॉइंट पता होने चाहिए आपको। पहला पॉइंट, किसका मिशन है? नासा का। कब लॉन्च किया जाएगा? 2028 में लॉन्च किया जाएगा। क्यों लॉन्च किया जाएगा?
लॉन्च इसलिए किया जाएगा कि एक ग्रह है जिसका नाम है शनि या सैटर्न, वहां का एक मून है जिसका नाम है टाइटन, वहां पर इसे भेजा जाएगा, उसकी जानकारी के लिए भेजा जाएगा। तो आपको ये चीजें समझ में आ जाएगी। नासा का है, 2028 में लॉन्च किया जाएगा। सैटर्न के उपग्रह जिसका नाम है टाइटन, उसके बारे में जानकारी के लिए इसे लॉन्च किया जाएगा। ये न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम है, नासा का एक प्रोग्राम है जिसका नाम है न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम। इसके तहत मिशन लॉन्च किए जाते हैं। इसके तहत अब तक 3 मिशन लॉन्च किए जा चुके हैं। कौन कौन से? पहला न्यू होराइजन मिशन लॉन्च किया गया था, उसके बाद में जूनो मिशन जिसे अभी हमने पढ़ा था, और तीसरा है ओसिरिस एक्स। ये 3 मिशन लॉन्च किए जा चुके हैं। चौथा है वो ड्रैगन फ्लाई मिशन है। तो 3 कौन कौन से थे? न्यू होराइजन, जूनो और ओसिरिस एक्स। को किसके हैं तीनों मिशन? ये नासा के हैं। कौन से प्रोग्राम के तहत? न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम के तहत लॉन्च किया था। चौथा कौन सा है? ड्रैगन फ्लाई है। ड्रैगन फ्लाई क्यों लॉन्च किया गया है? ये 2028 में लॉन्च किया जाएगा। शनि का एक विशाल उपग्रह है या चंद्रमा है या मून है जिसका नाम है टाइटन, वहां की जानकारी के लिए इसे लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, उसकी सतह पर अध्ययन करने के लिए इसे लॉन्च किया जाएगा। कहा जाता है कि ये जो ड्रैगन फ्लाई मिशन है ना, ये पता करेगा ट्राई, टाइटन जो, जो उपग्रह है, जो मून है, वहां पर रहने योग्य है कि नहीं है। मतलब ऐसे कहा जाता है कि जो टाइटन उपग्रह है वो सबसे ज़्यादा लिविंग कंडीशन में, वहां पर रहने योग्य है, वहां पर ऑक्सीजन है, वहां पर समंदर है, वहां पर पानी है, इसलिए वहां पर जाके इंसान रह सकते हैं। इसकी सारी चीज़ों का पता करने के लिए इसे लॉन्च किया जाएगा। ये 2034 तक वहां पहुंचेगा और अपनी जानकारी देगा। तो ट्रोटन ट्राइटन है वो एकमात्र ऐसा उपग्रह है जहां पर वायुमंडल भी है और वहां पर पानी भी मौजूद है। तो इसके बारे में, ये ड्रैगन फ्लाई, फ्लाई मिशन के बारे में और जो ये टाइटन उपग्रह है उसके बारे में जानकारी थी। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है दुर्गा के बारे में। ये directionally unrestricted gun ray array के बारे में, यानी इसकी फुल फॉर्म है directionally unrestricted ray gun array के बारे में, जिसे दुर्गा 2 कहा जाता है। अब दुर्गा 2 के बारे में कुछ पॉइंट याद कर लो। क्या पहला पॉइंट क्या है? दुर्गा 2 किसने बनाया? डीआरडीओ ने, रक्षा अनुसंधान विकास संगठन द्वारा, defence research DRDO development organisation के द्वारा इसे बनाया गया। क्या कार्य करेगा? ये निर्देशित ऊर्जा हथियार, डायरेक्शनली एनर्जी वेपन है। डायरेक्शनली एनर्जी वेपन क्या होता है उसके बारे में बाद में देखेंगे। पहले तो दुर्गा क्या है, डीआरडीओ ने बनाया है निर्देशित ऊर्जा हथियार, यानी कि डायरेक्टेड, ठीक है, डायरेक्टेड एनर्जी वेपन के रूप में कार्य करेगा। लैंड है, सी है, एयर है, तीनों के रूप में ये कार्य कर सकता है, तीनों पे एक साथ है वो उससे कार्य किया जा सकता है। क्या होता है निर्देशित ऊर्जा हथियार? क्या होता है? ये हथियार ऐसे होते हैं जहां आपको फेंकने होते हैं, एक रूप में से फेंक सकते हो। ये जो है ना विद्युत चुंबकीय रूप में एनर्जी का यूज करते हैं, मतलब जो एनर्जी होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होते हैं उसके रूप में एनर्जी का यूज करते हैं। हाई लेवल की एनर्जी होती है लेजर के रूप में और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के रूप में यूज करते हैं, डायरेक्ट वहां पे जाके अटैक करते हैं। ये एंटी मिसाइल के रूप में भी यूज की जा सकते हैं, एंटी ड्रोन, एंटी एयरक्राफ्ट के रूप में भी यूज की जाते हैं। तो पहले तो दुर्गा 2 किसने बनाया दुर्गा टू को? दुर्गा टू को डीआरडीओ ने बनाया है। क्या काम करेगा ये? निर्देशित ऊर्जा रूप में, मतलब डायरेक्टली किसी पे डायरेक्शन निर्देश रूप में आपको वहां पे मारना है तो वहीं पे जाके वार करेगा, ठीक है, इस रूप में से कार्य करेगा। इसमें एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी होगी, तो डायरेक्ट वहीं जाके वार करेगा। आपको एंटी मिसाइल के रूप में यूज कर लो, एंटी ड्रोन के रूप में या एंटी एयरक्राफ्ट के रूप में यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट जो है वो यूविकोल एस के बारे में, डब्ल्यू एच ओ ने है ना कोलेरा जो बीमारी होती है, हेजा जिसे कहा जाता है, उसके लिए जो एस वैक्सीन थी उसके रूप में जो यूविकॉल एस है उसे अभी लागू कर दिया है। मतलब इससे भी यूविकॉल से भी कोलेरा वैक्सीन जो है बीमारी उसे ठीक किया जा सकता है। तो अब बात करते हैं यूविकॉल एस की, तो ये है ओरल कोलेरा वैक्सीन है, उसके रूप में भी कार्य करती है। पहले था जो बीमारी थी ना एस वैक्सीन, यूविकॉल एस वैक्सीन, ये क्या करती है, डायरेक्ट वैक्सीन होती है, बट ये जो अभी है ना इसे ओरल रूप से, मौखिक रूप से मुंह से पिलाया जा सकता है। मतलब ये क्या करेगी, ये ओरली रूप से एक बीमारी होती है कोलेरा यानी हेजा जिसे कहा जाता है, उसको ठीक करने के लिए अब जो है ना यूविकॉल एस ये वैक्सीन कहा जाता है इसे, बट ये मुख से डायरेक्ट मुंह से दी जाती है, मतलब ओरल रूप से दिया जाता है। ये क्या होता है, इसमें सामग्री कम है, इसमें जो सस्ता भी है, दो पॉइंट, एक तो सामग्री कम है, सस्ता भी है। कोलेरा के बारे में बात करें तो ये डायरिया है, किससे फैलता है, बैक्टीरिया से फैलता है। कौन से बैक्टीरिया से फैलता है, कोलेरा बैक्टीरिया से फैलता है। पहला पॉइंट क्या है, ये डायरिया रोग है, किससे फैलता है, कोलेरा बैक्टीरिया से फैलता है, ठीक है। मनुष्य की जो आंत होती है उसको प्रभावित करता है। फिर कैसे फैलता है, तो ये दूषित भोजन वगैरह होता है, जल वगैरह उनके सेवन से फैलता है। कहाँ पर ज़्यादा देखा जाता है, अफ्रीका में ज़्यादा देखा जाता है, भारत में भी इसके मामले हैं। तो यूविकॉल एक्स वैक्सीन क्या काम करेगी, कोलेरा जो बीमारी होती है, हेजा की जो बीमारी होती है उसे ठीक करने का काम करेगी। कैसी बीमारी है, मतलब ये वैक्सीन कैसी है, ओरली मौखिक रूप से दी जाएगी। कोलेरा के बारे में ये एक डायरिया रोग है, कैसे फैलता है, कोलेरा बैक्टीरिया के माध्यम से फैलता है। कहाँ प्रभावित करता है, मनुष्य की आंत में प्रभावित करता है। इसकी जो ट्रांसमिशन किससे होता है, दूषित पानी से, भोजन से होता है। वो कहाँ पर देखी जाती है, अफ्रीका में। भारत में भी इसके मामले है। तो ये था कोलेरा वैक्सीन के बारे में और कोलेरा बीमारी के बारे में। नेक्स्ट जो है सोमपेन जनजाति के बारे में। तो सोमपेन जनजाति ने पहली बार वोट दिया, इसलिए ये न्यूज में। सोमपेन जनजाति क्या है, ये primitive particularly vulnerable tribal group PVGT का पार्ट है। मतलब विशेष रूप से जो कमजोर जनजाति समूह होते हैं उसका ये पार्ट है। इस प्रकार से अलग अलग समूह होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा कमजोर होते हैं, बहुत ही ज़्यादा आदिम होते हैं, उनको पीवीजीटी का पार्ट माना जाता है। तो ये जो है ना सोमपेन जनजाति, ये पीवीजीटी का पार्ट है। कहाँ पर रहते हैं ये, अंडमान और निकोबार जो द्वीप समूह है वहां पर रहते हैं। ये है ना मंगोलाई जो जाति है उनका पार्ट है। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग इनकी जनसंख्या कितनी थी, दो सौ उनतीस थी। शिकारी होते हैं, जंगली सुअर वगैरह का शिकार करते हैं। ये अर्धखाना बदोश होते हैं, आज यहाँ पर है तो कल यहाँ पर, इस प्रकार से जीवन यापन करते हैं। तो ये सोमपेन जनजाति के बारे में आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट है वासुकी इंडेक्स के बारे में। ये एक सांप है, जो इसका है ना वर्णन है, हमारे जो ग्रंथ वगैरह है महाभारत रामायण, उनमें भी इसका वर्णन किया गया वासुकी सांप के बारे में। तो ये अभी कहाँ पर देखा गया है? ये गुजरात में कच्छ में देखा गया है, मतलब इसकी जो हड्डियाँ वगैरह वो देखी गई है। काफ़ी लंबा सांप था, ये सैंतालीस बिलियन मिलियन वर्ष पुराना था। और इसकी बात करें तो ये चालीस से पचास फीट लंबा सांप था, काफ़ी बड़ा सांप था। और इस प्रकार की बात की गई तो वासुकी क्या है, वासुकी के सांप है, काफ़ी प्राचीन समय से है, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो है ठाकुर रतन सिंह के, रमणत सिंह के बारे में। तो रणवत सिंह के बारे में बात करें तो ये स्वतंत्रता सेनानी थे, ये पर्सन एंड न्यूज़ में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। स्वतंत्रता सेनानी थे, ये कहाँ पर थे? इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था मध्य प्रदेश में हुआ था। ये मध्य प्रदेश के राजा थे, उनके यहाँ पर कार्य करते थे, सरदार की इनको उपाधि हासिल थी। इन्होंने जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसमें मध्य महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जंगल में सैन्य संगठन के रूप में कार्य किया था और ब्रिटिश की जो रेजिडेंसी थी उन पर हमला किया था, उसमें भाग लिया था, महत्वपूर्ण कार्य किया था। साहस, नेतृत्व कौशल की ये प्रेरणा देते हैं। तो ये ठाकुर रमण सिंह के बारे में आर्टिकल था। नेक्स्ट जो है नेशनल सिविल सेवा डे के बारे में 21 अप्रैल को नेशनल सिविल सेवा डे सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों किया जाता है? इसलिए किया जाता है कि जो सिविल सेवक होते हैं उनके प्रयासों को प्रेरित करना, उनकी सराहना करने के लिए इसे मनाया जाता है। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.